नमस्ते दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ ये आलू की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यूनिक सब्ज़ी की रेसिपी, जिसे मैंने एकदम नए तरीके से बनाया है। ये खाने में इतनी ज़्यादा डिलीशियस बनती है कि आपका मन करेगा इसे बार-बार बना के खाने का। तो जब भी घर में कोई मेहमान आए तो भी आप इस सब्ज़ी को बना सकते हैं, या घर में कोई सब्ज़ी ना हो तो भी आप इसे बना सकते हैं। सभी को बहुत पसंद आएगी। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के इसे बनाना शुरू करते हैं। इस सब्ज़ी को बनाने के लिए मैंने बोल में ले लिए हैं तीन मीडियम साइज़ के कच्चे आलू। इन्हें मैंने अच्छे से छील लिया है। इसके बाद इन्हें मैंने पानी में रख दिया ताकि ये काले ना पड़े। अब हम एक ग्रेटर लेंगे और जो ये मीडियम साइज़ के होल हैं इस साइड से आपको आलू को कद्दूकस करना है। तो इस तरह से आलू को पकड़ते हुए आप इसे कद्दूकस कर लें। इसे आपको लंबा लंबा कद्दूकस नहीं करना है। तो सारे आलूओं को मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब लच्छों को आप थोड़ा मुट्ठी में लेकर के अच्छे से दबाते हुए इनका सारा पानी निकाल दें। इनके अंदर काफ़ी पानी रहता है तो आपको इन्हें मुट्ठी में लेकर के निचोड़ना है, इन्हें धोना नहीं है आपको, और एक दूसरे बोल में निकाल लेना है। तो इस बोल में मैंने लच्छों को निचोड़ करके डाल लिया है। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो एक चौथाई छोटी चम्मच इसमें हम हल्दी पाउडर डाल देंगे। एक चौथाई कप डालेंगे इसमें हम बेसन। तो ये पूरा बेसन डाल दें आप इसके अंदर। अब दोनों ही मसालों को हम लच्छों के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से यहाँ पर मिला दिया है। अब इस मिक्सचर को आप पाँच मिनट के लिए अलग रख दें। अब एक छोटा मिक्सर जार लेंगे और इसमें डालेंगे एक बड़े साइज़ का प्याज, जिसे मैंने बड़ा-बड़ा काट लिया है। दो मीडियम साइज़ के टमाटर डाल देंगे इसके अंदर। आठ से दस लहसुन की कलियां डालेंगे। एक इंच डाल देंगे अदरक का टुकड़ा। दो हरी मिर्च डाल देंगे। और अब इन सारी सब्जियों को अच्छे से ग्राइंड करके इसका स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो अब आप देख सकते हैं सभी चीज़ों को अच्छे से पीस लिया है और एकदम स्मूथ इसका पेस्ट बना लिया है। तो इसे साइड में रख दें। अब इस मिक्सचर को रखे हुए पाँच मिनट हो गए हैं। तो अब इसमें आधी छोटी चम्मच आप नमक डाल दें और एक चौथाई छोटी चम्मच हींग डाल देंगे। दोनों मसालों को इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक आपको लास्ट में डालना है क्योंकि नमक पानी छोड़ देता है तो मिक्सचर गीला हो सकता है। मिक्स करने के बाद अब आप क्या करें, इसकी छोटी-छोटी लोइयां ले लें। तो थोड़ा-थोड़ा मिक्सचर लेना है आपको इस तरीके से और मुट्ठी में बंद करते हुए इसकी एक बॉल बनानी है। इसके बाद इसे हथेली में रख के थोड़ा सा चपटा कर लेंगे इस तरीके से, छोटी सी टिक्की बना लेंगे इसकी। तो इस तरह से मैंने एक टिक्की बना ली है। तो इसे हम प्लेट में रख देंगे और सेम इस तरीके से हम बाकी जो बैटर है, जो मिक्सचर है, इससे भी हम टिक्कियाँ बना लेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा मिक्सचर लेना है आपको और हथेली में लेके चपटा कर लेना है इस तरीके से, और ज़्यादा बड़े पीस हम इसके नहीं बनाएंगे। तो ये मैंने सारी टिक्कियाँ यहाँ पर बना ली हैं।
इसे फ्राई करने के लिए मैंने एक पैन के अंदर आधा कप तेल को गर्म कर लिया है। अब एक एक करके सारी टिक्कियाँ इसमें हम डाल देंगे। इन्हें हम डीप फ्राई नहीं करेंगे, इन्हें आपको शैलो फ्राई करना है। तो अब मीडियम फ्लेम पे इन्हें आपको तीन चार मिनट तक फ्राई कर लेना है। तो चार मिनट बाद ये अच्छे से फ्राई हो गई है एक साइड से, तो अब इन्हें हम पलट देंगे और आपको इन्हें मीडियम फ्लेम पर ही हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो अब आप देख सकते हैं कि टिक्कियाँ अच्छे से फ्राई हो गई है, गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। तो गैस को बंद कर दें और इन एक एक करके सारी टिक्कियों को एक प्लेट में आप निकाल लें। अब एक कढ़ाई लेंगे और इसमें डाल देंगे तीन बड़े चम्मच तेल। तो ये मैंने वही तेल लिया है जिसके अंदर हमने टिक्कियों को फ्राई किया था। तेल गर्म होने के बाद एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे, एक छोटा चम्मच साबुत धनिया डालेंगे। तो ये मैंने क्रश करके लिया है, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। आधी छोटी चम्मच सरसों डाल देंगे और दो सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। अब इन मसालों को हम पाँच सेकंड के लिए पका लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम तैयार करा हुआ पेस्ट। तो ये टमाटर, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट डाल दें और अब इस पेस्ट को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए मीडियम फ्लेम पर एक मिनट के लिए पका लेंगे। तो इस पेस्ट को मैंने एक मिनट तक पका लिया है। अब इसमें कुछ और मसाले डालेंगे। तो एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डाल दें, आधा बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, एक छोटा चम्मच इसमें नमक ऐड करेंगे और एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच इसमें अमचूर पाउडर डाल देंगे। इससे बहुत अच्छा खट्टापन आ जाएगा इसमें। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इस पे ढक्कन लगा देंगे और मसालों को लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे। चार मिनट बाद आप देख सकते हैं मसाले अच्छे से पक गए हैं और ऑयल बिल्कुल यहाँ पर सेपरेट हो गया है। तो इस टाइम पे हम इसमें डालेंगे पानी। तो मैं इसमें डेढ़ कप पानी डाल रही हूँ। ये पूरा 400 ml पानी है। अगर आपको ग्रेवी थोड़ी पतली पसंद है तो आप इसमें पानी और डाल सकते हैं। अब इसके ऊपर हम ढक्कन लगाएंगे और हाई फ्लेम पर पानी में उबाल आने तक इसे पका लेंगे। तो अब आप देखिए पानी में उबाल आ चुका है। तो अब इसमें डाल देंगे फ्राई करी हुई सारी टिक्कियाँ, साथ ही आधी छोटी चम्मच इसमें गरम मसाला डाल देंगे और इन दोनों ही चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स कर देंगे। अब इसके ऊपर हम फिर से ढक्कन लगाएंगे और बिल्कुल धीमी आंच पर इन टिक्कियों को लगभग पाँच से छः मिनट के लिए पकाएंगे ताकि ये मसालों के साथ अच्छे से पक जाए। तो छः मिनट हो गई है और ये देखिए दोस्तों कितनी बढ़िया लग रही है ये सब्ज़ी। टिक्कियाँ अच्छे से फूल गई है, इन्होंने ग्रेवी को एब्जॉर्ब कर लिया है, मसाले इसके अंदर तक चले गए हैं। तो इस टाइम पे इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, आलू की ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बन करके तैयार है। बिल्कुल नई रेसिपी है और बहुत टेस्टी बनती है। इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप सभी आपकी तारीफ़ करेंगे। तो दोस्तों अगर ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल पे नए हैं तो फटाफट से इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर से दबाएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।